UTTAR PRADESH की जनता ने बहनों भाइयों अपने नतीजे लगभग सुना दिए हैं। अब तक जितने भी चरण की काउंटिंग हुई है उसमें भारतीय जनता पार्टी बहुमत के आंकड़े से आगे निकल चुकी है। जश्न का माहौल बहुजन बहुजन भारतीय जनता पार्टी के खेमे में है। BJP इस वक्त 401 जो रुझान सीटों के हमें प्राप्त हुए हैं, BJP 245 सीटों पर आगे है और समाजवादी पार्टी 146 सीटों पर आगे है। बीएसपी 5, कांग्रेस 3 और अदर्स को 2, यानी भारतीय जनता पार्टी UTTAR PRADESH में सरकार बनाती हुई दिख रही है। BJP की सरकार UTTAR PRADESH में लौट रही है। अब तक के जो प्रारंभिक अभी ट्रेंड हमें प्राप्त हो रहे हैं वो यही इशारा कर रहे हैं। दोनों के बीच का अंतर लगभग 100 सीटों का के आसपास का होता जा होता जा रहा है और ये आंकड़ा बड़ा है, लगातार बढ़ता भी जा रहा है। आ, हमारे पास जो 401 सीटों का आंकड़ा है, 245 BJP, 146 Samajwadi party, BSP 5, Congress 3, others 2। दूसरा अपडेट गोवा से है, जहां पर भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाने की स्थिति में, लेकिन कांग्रेस ने भी उसे कड़ी टक्कर दी है। 60 सीटों में 18 पर BJP से आगे है। मणिपुर में भी BJP सरकार बना रही है, 30 सीटों पर आगे चल रही है और उम्मीद है कि वहां 60 सीटें हैं तो सरकार बना सकती है। उत्तराखंड में 70 में 45 सीटें BJP जीत रही है, 21 आ रही हैं कांग्रेस के खाते में, अदर्स के हिस्से में 4 सीटें। पंजाब में जबरदस्त क्रांति हुई है और आम आदमी पार्टी की सरकार वहां बन गई, लगभग 89 सीट्स आई हैं वहां पर। ये बड़ा प्रदर्शन हुआ है गोवा में। आम आदमी पार्टी की सरकार अब सिर्फ दिल्ली ही नहीं, गोवा भी पहुंच, पंजाब भी पहुंच चुकी है आम आदमी पार्टी। अब मेरे साथ आज की परिचर्चा को आगे बढ़ाते हैं। अमित पुरी भारतीय जनता पार्टी से हैं, दीपक मिश्रा पीएसपीएल से हैं, अमित पुरी थोड़ी देर में आएंगे, डॉक्टर उमाशंकर पांडे कांग्रेस से हैं, संतोष यादव आरएलडी से, मनीष हिंदवी जी हैं, ब्रजेश शुक्ला जी और आलोक कुमार वरिष्ठ पत्रकार मेरे साथ मौजूद हैं। बहुत स्वागत आप सभी का। आ, मैं आपसे जानना चाहता हूँ, जो परिणाम है वो आपके लिए बेहद निराशाजनक हैं अब तक के जो ट्रेंड है,
परिणाम यद्यपि निराशाजनक है, लेकिन हम लोग रुझान अब जनादेश का सम्मान करना चाहिए अब, लेकिन हम निराश नहीं हैं।
रुझान जी।
इसी निराशा में हम अपने कर्तव्य को तलाशेंगे और सौ सीटों की जो बढ़त रुझान में है, हो सकता हो हम सरकार भी बना लें, क्योंकि अभी रुझान परिणाम नहीं न है, तो फिर भी
हम्म पर आंकड़े अब बहुत अंतर हो गया है।
ठीक है, जनादेश जनादेश का सम्मान करना चाहिए।
अगर आप कंपैरिजन करेंगे
हम समाजवादी खेमे के सभी सेनानियों और सिपाहियों को आत्ममंथन करना चाहिए। और एक चीज स्पष्ट है कि जनता भाजपा के खिलाफ थी। यह सही है कि कुछ तकनीकी कारणों से भले हो सकता हो वह सरकार में दोबारा वापस आ जाएं।
कहाँ खिलाफ दिख रही, खिलाफ थोड़ी नहीं दिख रही है,
अरे भाई 300 से पार थे, 300 की रेखा के नीचे हैं, और खिलाफत क्या होती है?
पर 40 परसेंट से ऊपर का वोट शेयर भी तो है।
तो कम है ना पिछली बार से। हम भाजपा की तुलना भाजपा से ही तो करेंगे। और जहां तक हम लोग की बात है तो हम लोग तो आगे बढ़े ही हैं, सैंतालीस से थे, एक सौ सैंतालीस वैसे ही अभी ये पहुंच चुके हैं, आगे भी बढ़ेंगे। खैर, लेकिन एक चीज़ का हमें ध्यान देना होगा कि भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध जो संघर्ष है उसे और धार देनी होगी, और इस चुनावी परिणाम ने।